स्ट्रीकाल, नमस्ते, मेरा नाम है अंकित और स्वागत्या आपका हमारे चानल लस्फोर रोड पे और आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ The Best Places to Eat in Auroville और शुरुवात करते हैं The Auroville Bakery से Well Auroville Bakery हिस्सा है Auroville Foundation का और इस फांडेशन के चितने भी काफे है Auroville में They serve the healthiest food possible और आप Auroville Bakery जब भी आए यहां की क्रोजाँ डेफिनिटली ट्राइब करें और यह एक परफेक्ट प्लेस है फोर अर्ली मॉर्निक ब्रेक्फिस्स क्योंकि यह खुल भी जाती है सुबा सुड़ इचे बजे और यहां पर यहां पर यहां वराइटी ओ प्रेट्स लेटली बैग गार्डन में इन्होंने एक ओपन सेटिंग अर्या भी बनाया है जहां आपको साथ इंडिन दिश्स भी मिलेंगी यहां आपको हर दिश अप्रोक्सिमेटली 100-200 के बीश मिल जाएंगी So, how's the closer? अ, थाना तो दे पनना? Yeah This is apple for stock अपको अपको ड़्वाद कोड़े अपको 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 It's soft on your top Correct Yes Amazing That's why I told you what to eat Cheese kosa Cheese kosa You know that the cheese more about a You know? It's a hot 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 You know विल हमारा नेक्स टॉप है दे यशीज कैफे विल दिस इस अलसो अ यूनिट अ ओरोविल वीडियो के एंड में मैं आपको बताने वाला हूं के इन सारे कैफे के रॉव मतेरियल्स आप्चुली आती कहां से हैं वेल यहां आपको बहुत सारे वीगन ओप्शिन्स भी मिलेंगे आपको हर डिश यहां अप्रोक्सिमेटल टूफिफ्टी में मिल जाएंगी पुरे औरवल में इससे अच्छी फिल्टर कॉफी कहीं नहीं और यह है यहां का मेन्यू और वीकेंस में देश सेल थुक्का और मोमोज आज वेल मैं औरवल में पिखले एक महने से हूँ और यह शी इस माई एव्रीडे ब्रेक्फेस्ट स्पॉट विल इनकी बूटीक भी है जहां पर आपको बहुत सारे क्यूट होम डेकोर्स और अलोड अज़ा अगनिक ब्यूटी और अरोमा परटक्स भी मिलेंगे स्टर्टिंग फों सोप्स तो सेंटेट कंडल्स और धूप्स और अलोड अट अटेक्स यहां की बोस्ट शालनी अक्का इस वेरी हेल्फुल और अवर और यहां की वाइबस बहुत पॉजिटिव है देशी खाने का अगर आपको मूड हो तो आप पैबल्स के फे भी आ सकते हैं और यह लोकेटिट है इसकी खास बात यह भी है कि यह होम डिलिवरी भी करती है और हम रुके हैं अभी टाइम ट्रावलर्स हॉस्टिल में जो पैबल्स के नजदीक है वेल और वेल में स्टे आप्शन जानने के लिए आप हमारी अगली ब्लॉक जरू ज़रू चेक हीजिए वेल अब हम जा रहे हैं तैंटोस काफे जो एक इतालियन रेस्टराँ है और यहां की पिजास काफी तेस्टी है वेल दिस इस आलसो अ येनित अफ और विल मैं लिविंग इन और विल मैं यहां की बहुत सारी काफेस जा चिका हूँ बट इस लॉग में मैं आपको यहां की बेस्ट काफेस दिखाने वाला हूँ और आपको यहां पे भी बहुत सारे वीगन ओप्शिन्स मिलने वाले हैं वेल टैंटोस भी आल सेवन देस कुली रहती है बट दे ख्लोस फॉर कापल अफ आज इन दी आक्तिनोम देसर्फ पास्ताज और पैस्तोस वैसे पास्ता और पैस्तो दोनों अलग चीजें होती है यह मुझे और आविल आने के बाद पता चला आल अल यहां की फायरवड पिजा बहुत अमेजिंग है यहां पास्ता आपको अप्रोक्सिमेटली 300 में मिलेंगी और पिजास अप्रोक्सिमेटली 500 में नेक्स्ट आप इस टबैक अगर आपको देसी या बिद्यानी या चाइनीज खाने का मान हो तो आप टबैक हा सकते है और यह जगा काफी लाइवली हो जाती है बाई इवनिंग अब हम आचुके हैं काफे 73 विच इस आइस्ट्रीम और बर्गर्स यहां भी आपको काफी सारे वीगन आप्सिंस मिले वाले है और यहां अप्रोक्स्ट हर चीजेंट आपको 250 में मिल जाएंगी विच जा जाएंगे सान्बीार भर्गर प्री को सान्बी पर्गर भाई खिसान्वाद हैं ग्रियंद्ग टेम्स गर्गर जोका टेयम्स गर्गर फिस्पीचिकन गर्गर औरसन गर्गर त्रेंच था यहां भ्ररा टेल्सम्रेटों कोल्ग ईसे बखाएंग रूला झाले तो इस तो विए ड्रीज श्यक्मड़्कों और अर आप हम हमाचि छिक्टे है रेड़ चिकने की रेचिली रेस्टरांट ये भी और सेवन देज खोली रहती है वेल ये जगा फेमिस है अपनी इतालियन डिशिस और स्मूदीज के लिए वेल रेचिलीज की फायर वोड पिजा इस वन फेस्ट पिजास आप हाद इन और अरोविल और ये सारे कफेस अर नौट अच्छली इंसाइड अरोविल कम्यूटी और अब हम बढ़ चलते हैं और अरोविल कैंपस के अंदर और ये हेड़ी विजितर सेंटर इंटरनाशनल जोन अरोविल कैंपस के अंदर हमारा पहला कैफे है राइट पाथ कैफे विच इस आपको बहुत सारे अप्सिंस मिलने वाले हैं सार्टिंस वीगन तो वेगेटरियन तो नन-vegetarian तो अगैनिक प्लेट्स, कॉंतिनेंटल, इंदिन कुजीन और लोट मोर इंदिन काफे हां वेल ये केफे ही और अरोविल लेती है थे क्यान सेरे स्कुर्स, इसे मंदें और 5.00 बड़एंग ये खेल्यों गाजह सब्सक्राइब पक्राइब तो अरोविल ये विख्थ सच्छी मारे विए पनारोविल को आपक्छारीों अरोविलम्स कि या तैकी दिंट कर वाल कि कर दो कि ओिए भिए डहा को बेहा compassion पर लिए बाइ बैस नहीं है लुए नहीं है तो पर दो लोग नहीं है तो इस पूरी इंट्रिव्यो देखने के लिए आप हमारी ओर्विल वाली ब्लॉग चेक कर सकते हैं वेल यहां आपको हर दिश अप्रोसिमेटी थो हुड़ तो थी हुड़ के बीश मिल जाएंगी सρίνeesant from Aruvill So that behind me is the information centre and along also the way to Mathramandir view point Here is Amen that's where you can go shop something for yourself or get some meals and I really enjoyed my food there I have my lunch there and now there is another eating area this way वेल, next up is dreamer's cafe वेल, ये जगा बनाए गई है recycled ship container से and this is also located in the visitor's center वेल, ये जगा फेमस है desserts, croissant, shakes और wrap के लिए और approximately हर डिश आपको यहां 200 तक में मिल जाएंगे वेल, ये भी all 7 days खुली रहती है वेल, ये तो थी Orwell की tourist areas वाली cafe और अब मैं आपको ले चलता हूँ Orwell की community के ठीक बीच में जहां पर located है Solitude Cafe वेल, Solitude Cafe एक हिस्सा है Solitude Farms का जहां वो organic vegetation करते हैं वैसे Orwell में और भी बहुत सारे ऐसे farms है और जितने भी unit of Orwell के cafe's थे, उन सब की सबजिया जाती है इनी organic farms से अगर आपको farming में interest है तो आप यहां पर इनकी खेद की एक टूर भी ले सकते हैं वेल, Solitude Farm के cafe में आपको मिले की gluten-free, sugar-free, vegan products Solitude Farm की best part है यहां की थाली जो बनती है लोकल सीजनल वेगटेबल से और दिस इस दो मोस्ट हेल्दियस तिंग यू कूद एवर है वर आपको में के एक्जाक लोकेशन आपको दिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी वेल, अब हम जा रहे हैं Name Tree Cafe, which is also inside the Orwell community और यह भी all seven days खुली रहती है वेल, यह जगा famous है sunsets के लिए बट लेटली, this is becoming a new meeting point for Orwellins at night और यह है यहां की menu हमारा कैफेज वाला vlog यह ही कातम होता है अगर आपको जानना है कि actually Orwell में क्या हो रहा है तो आप हमारी Orwell वाली vlog ज़रू चेक करें तो मिलते हैं जल्दी एक नए जगा, एक नए प्लेस में तब तक के लिए नमस्ते